महाराष्ट्र के किसानों को डबल नुकसान, दाम भी नहीं मिल रहा और रखा हुआ प्याज भी लगा सड़ने। जी हाँ, महाराष्ट्र में प्याज की खेती करने वाले किसानों की समस्या बढ़ती जा रही है। पिछले पाँच महीनों से प्याज के दामों में गिरावट जारी है। राज्य में किसान आठ से दस रुपए प्रति किलो में प्याज बेचने के लिए मजबूर है। एक तरफ दाम कम मिल रहा है तो दूसरी तरफ कीमतों में बढ़ोतरी की उम्मीद में किसानों ने जो अप्रैल से प्याज को स्टॉक करके रखा था, अब वो 30 से 40 परसेंट तक सड़ चुका है, यानी किसानों को दोहरा नुकसान हो रहा है। महाराष्ट्र प्याज उत्पादक संगठन के अध्याप संस्थापक अध्यक्ष भारत दिघोले का कहना है कि इस साल नाफेड ने शुरू से ही गलत तरीके से प्याज की खरीदी की है। पिछले साल के मुकाबले इस साल कम रेट में प्याज खरीदा गया है। इस साल नाफेड ने नौ रुपए से लेकर बारह रुपए प्रति किलो की दर से प्याज खरीदा था। इसकी वजह से किसानों को नुकसान झेलना पड़ा है। वहीं भारत दिघोले का कहना है कि नाफेड ने इस साल गलत तरीके से खरीदी की है, क्योंकि नाफेड ने इस बार मंडियों से खरीदी नहीं करते हुए फार्मर प्रोड्यूसर कंपनी के फेडरेशन को खरीदने का अधिकार दे दिया था, जिसकी वजह से भी किसानों को नुकसान हुआ। दिघोले का कहना है कि नाफेड ने इस साल जो खरीदी की वो किसानों के हित में नहीं थी। उधर महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने केंद्रीय उपभोक्ता मामले, खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण मंत्रालय के मंत्री पीयूष गोयल को पत्र लिखकर नाफेड के माध्यम से प्याज की खरीदी का अनुरोध किया था। नाफेड पहले ही दो लाख अठतीस हजार टन प्याज खरीद चुका है। मुख्यमंत्री ने मांग की थी कि इसे दो लाख टन और बढ़ाया जाए। हालाँकि महाराष्ट्र प्याज उत्पादक संगठन के संस्थापक अध्यक्ष भारत दिघोले का कहना है कि नाफेड की खरीद पॉलिसी ही गलत है। उसने पिछले साल तेईस से चौबीस रुपए किलो के रेट पर प्याज खरीदा, तो इस साल कैसे सिर्फ नौ से बारह रुपए का दाम दिया। बात इस पर होनी चाहिए ताकि व्यापारियों पर दबाव पड़े और प्याज के निर्यात पर जोर देना चाहिए था, लेकिन सरकार ने वो भी नहीं किया। भारत दिघोले का कहना है कि प्याज की export पॉलिसी सही नहीं होने के कारण भी इस साल प्याज का दाम काफी कम है। जब सरकार कह रही है कि उत्पादन ज्यादा है तो उसे export ज्यादा करना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, ज्यादा export नहीं हो पाया, इस वजह से ही प्याज के दामों में गिरावट है। संगठन ने राज्य सरकार को खत लिखकर मांग की थी कि राज्य सरकार केंद्र सरकार से बात करे कि प्याज के निर्यात पर ज्यादा से ज्यादा ध्यान दिया जाए ताकि किसानों के दामों के मामले में उनको राहत मिल सके। इसके अलावा संगठन ने लागत के मुताबिक इस पर किसानों का मुनाफा तय करके प्याज को न्यूनतम समर्थन मूल्य के दायरे में लाने की मांग भी की थी। Bureau report, market times TV.